हेलो दोस्तों, welcome to finance Jankari YouTube channel. मैं हूं अभिजीत और आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा SBI Insta plus savings bank account के बारे में। दोस्तों, अगर आप भी एसबीआई में कोई ऐसा अकाउंट ओपन करना चाहते हैं जो आप घर बैठे बैठे इंस्टेंटली ओपन कर सकते हैं विदाउट ब्रांच विजिट किए, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो में हम जानेंगे SBI Insta plus savings bank account का क्या क्या बेनिफिट्स एंड फीचर्स है, उसके साथ ये अकाउंट ओपन करने के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी है और आपके पास कौन सा कौन सा डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप ये अकाउंट को घर बैठे बैठे कैसे ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं SBI Insta plus savings account का कुछ फीचर्स एंड बेनिफिट्स के बारे में। सबसे पहला बेनिफिट्स की बात करें तो आप ये जो एसबीआई का insta plus savings bank account है, ये आप वीडियो केवाईसी करके इंस्टेंटली ओपन कर सकते हैं विदाउट एनी एक्स्ट्रा चार्जेस। दोस्तों, इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको ब्रांच विजिट की जरूरत नहीं है, आप पूरी तरह से पेपरलेस तरीके से इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। आपके पास सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए। दोस्तों, ये अकाउंट यूज करके आप अपना फंड को ट्रांसफर कर सकते हैं, चाहे वो एनईएफटी हो, आईएमपीएस हो या यूपीआई के थ्रू। दोस्तों, इस अकाउंट के साथ आपको यहाँ पे रुपए का क्लासिक डेबिट कार्ड भी दिया जाता है। अगर आप घर से बाहर है, आप होम ब्रांच में नहीं है, तो आप ये अकाउंट कहीं पे भी बैठ के ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं। यही इस अकाउंट का मेन बेनिफिट्स है। तो चलिए अभी हम जान लेते हैं कि एसबीआई का insta plus savings bank account का एलिजिबिलिटी क्या है। सबसे पहले एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपका जो मिनिमम एज है वो 18 इयर्स होना चाहिए और आपको थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा आना चाहिए, तभी ये अकाउंट को आप ओपन कर पाएंगे। इसके साथ एक और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आपका एसबीआई में कोई दूसरा अकाउंट है या दूसरा कस्टमर आईडी है तो उस केस में आप ये जो insta plus savings bank account है इसको आप ओपन नहीं कर सकते। उसके साथ ये अकाउंट अप्लाई करने के लिए आपका मोड ऑफ जो ऑपरेशन है, यानी अकाउंट को कितने लोग ऑपरेट करते हैं, वो आपका सिंगल होना चाहिए, तभी आप ये अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। चलिए अभी हम जान लेते हैं कि एसबीआई का insta plus savings bank account open करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगा। सबसे पहले आपके पास original PAN card and Aadhaar card होना चाहिए। इसके साथ आपका जो आधार नंबर है उसमें आपका करंट एड्रेस होना चाहिए और साथ ही साथ उस आधार नंबर पे आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड होना चाहिए। अगर आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो आप ये अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जब आप केवाईसी करने जाएंगे तो उस टाइम पे आपका ये जो वेरिफिकेशन है ई केवाईसी का, वो आधार ओटीपी के थ्रू ही करना पड़ता है। तो अगर आपका आधार नंबर पे मोबाइल नंबर ही लिंक नहीं होगा तो आप ये वीडियो केवाईसी नहीं कर पाएंगे। ये अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास कोई भी एक एक्टिव मोबाइल नंबर की जरूरत है जो अभी के टाइम पे सबके पास अवेलेबल होता है। दोस्तों, जब भी आप ऑनलाइन ये अकाउंट ओपन करेंगे तो आप इंडिया में प्रेजेंट होना चाहिए और आप अगर इंडियन रेसिडेंट है तो ही आप ये अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। दोस्तों, मैंने आपको बता दिया SBI Insta plus savings bank account का क्या क्या फीचर्स है, ये अकाउंट ओपन करने के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है और इसके साथ साथ आपको क्या डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगा। चलिए अभी हम बात करते हैं कि आप कैसे एसबीआई का insta plus savings account online open कर सकते हैं। दोस्तों, पहले क्या होता था, एसबीआई का एक योनो पोर्टल आता था वेबसाइट, तो उस वेबसाइट पे जाके आप ये अकाउंट अप्लाई कर सकते थे, लेकिन करेंटली वो जो पोर्टल है वो डिसकंटिन्यू हो चुका है। तो आपके पास अभी एक ही तरीका है, आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से योनो ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। दोस्तों एसबीआई का योनो ऐप ओपन करने के बाद आपको वहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा न्यू टू एसबीआई, तो उस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। दोस्तों वहाँ पे आपको एक और ऑप्शन दिख जाएगा ओपन सेविंग्स अकाउंट का, तो उस सेक्शन पे जाके आपको यहाँ पे विदाउट ब्रांच विजिट वाला जो सेक्शन है उसको सिलेक्ट करके आपको मिल जाएगा इंस्टा प्लस सेविंग्स अकाउंट, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही इंस्टा प्लस सेविंग्स अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको अपना पैन नंबर और आधार का डिटेल्स देना है। आधार का डिटेल्स देके आप जैसे सबमिट करेंगे तो आपका आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप एंटर कर दीजिए। ओटीपी एंटर करने के बाद आपका जो भी बेसिक डिटेल्स एंड आपका कम्युनिकेशन एंड आपका करंट एड्रेस आपको वहाँ पे डालना पड़ेगा, आप वो डाल दीजिए। उसके बाद आपको वीडियो केवाईसी के लिए कहा जाएगा। अगर आप इंस्टेंटली वीडियो केवाईसी करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, यानी आप जब चाहो तब ये वीडियो केवाईसी कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद resume and complete the video KYC process option के ऊपर क्लिक करना है। इससे आपका यहाँ पे आधार नंबर एंटर करना पड़ेगा। आधार नंबर एंटर करने के बाद आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी एंटर करके आपका जो वीडियो केवाईसी प्रोसेस है वो स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने ओरिजिनल पैन और ओरिजिनल आधार कार्ड और आपके पास एक पेन और पेपर कॉपी होना चाहिए। दोस्तों वीडियो केवाईसी करने के दौरान आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है सारे ओरिजिनल आपको शो करना है, उसके साथ साथ आपका सिग्नेचर भी करना पड़ेगा लाइव। दोस्तों आप जैसे वीडियो केवाईसी प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आपका वेरिफिकेशन होगा बाय बैंक ऑफिशियल, वो ऑटोमेटिकली दोस्तों ऑनलाइन होता है। दोस्तों जैसे ही आपका एसबीआई का insta plus savings bank account open होगा, ओपन होने के बाद आप यहाँ पे कुछ अमाउंट यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हैं। दोस्तों अमाउंट डिपॉजिट करने के बाद आप जैसे नॉर्मल अकाउंट यूज करते हैं उस तरह से आप ये अकाउंट को भी यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि आप कैसे एसबीआई का insta plus savings bank account को ओपन कर सकते हैं। अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप एक लाइक जरूर कर देना, इससे हमें मोटिवेशन मिलते हैं। अगर आपने अभी तक Finance Jankari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related videos देखने के लिए इस चैनल को अभी का भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ नया और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।